नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news. मैं हूं आपके साथ रितेश शर्मा। बिहार के सरकारी विद्यालयों में गुणवत्तापूर्ण शिक्षा और बेहतर शैक्षणिक माहौल उपलब्ध कराने को लेकर लगातार प्रयास किए जा रहे हैं। बावजूद इसके समस्तीपुर जिले में कई ऐसे विद्यालय हैं जहां आधारभूत संरचना के अभाव को लेकर बच्चों के साथ-साथ शिक्षकों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। समस्तीपुर के सरकारी स्कूल की इन तस्वीरों को देखकर तो लगता है कि सरकारी विद्यालय में शिक्षा मजाक बनकर रह गया है। यह तस्वीर समस्तीपुर प्रखंड के मोहनपुर स्थित उच्च माध्यमिक विद्यालय की है। इस विद्यालय में दो कमरों में नौवीं से बारहवीं तक के लगभग 200 बच्चे पढ़ाई करते हैं। एक कमरे के आधे हिस्से में कार्यालय संचालित होता है, वहीं आधे हिस्से में स्मार्ट क्लास चलती है। जगह के अभाव में कंप्यूटर बेतरतीब तरीके से रखे पड़े हैं, वहीं दूसरे कमरे में बाकी की क्लास संचालित होती है। सबसे हैरान करने वाली बात है कि विद्यालय में केवल चार शिक्षक हैं, सभी विषयों के लिए शिक्षक तक नहीं हैं। हाई स्कूल में साइंस विषय में लैब की जरूरत होती है, लेकिन यहाँ संसाधन के अभाव में एक साथ सभी वर्ग के बच्चों को बैठने तक की व्यवस्था नहीं है। लैब की बात करना तो दूर की बात है। विद्यालय में अभी परीक्षा चल रही है। एक बेंच पर पाँच से छह बच्चे बैठकर परीक्षा दे रहे हैं। आधे बच्चे जगह नहीं होने के कारण परीक्षा में शामिल नहीं हो पा रहे हैं। बच्चों का कहना है कि विद्यालय भवन के ऊपर से हाई टेंशन तार गुजरती है। तेज हवा में आए दिन तार टूटने और विद्यालय के बीचों बीच पोल में करंट आने का खतरा बना रहता है। एक ही वर्ग कक्ष होने के कारण बैठने में समस्या होती है। खासकर गर्मी के समय में काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। पीने के पानी की भी व्यवस्था नहीं है। विद्यालय के प्रिंसिपल और अभिभावकों का कहना है कि संसाधन के अभाव के कारण यहाँ काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। वर्ग कक्षा के अभाव में रोजाना बच्चे क्लास नहीं कर पाते हैं। वहीं इस मामले पर जिला शिक्षा पदाधिकारी का कहना है कि हर पंचायत में हाई स्कूल खोलना था, ऐसे में मध्य विद्यालय को उत्क्रमित कर उच्च विद्यालय बनाया गया है। वहां जमीन की कमी है, जिस कारण भवन नहीं बन पा रहा है। जहां जमीन उपलब्ध होगा वहां भवन का निर्माण कराया जाएगा। इसके साथ ही डीईओ का कहना है कि टीआरई वन और टीआरई टू में शहरी क्षेत्र में शिक्षक नहीं दिए गए थे। टीआरई तीन में संभवतः शिक्षक आएंगे या फिर साक्षरता पास शिक्षकों को स्थानांतरित किया जाएगा। तो फिलहाल इस खबर में इतना ही है। darsh news के साथ बने रहें और अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें।